ये जब जीवन पूरा होने वाला होता है ना तो ये बुढ़ापा आने का संकेत होता है क्या क्या चीजें होती हैं आपके बाल सफेद हो जाएंगे दात आपके गिर जाएंगे आखों से दिखाई कम देगा कानों से सुनाई कम देगा हाथ पेर कापने लगेंगे ये सारे हैं बुढ़ापे के लक्षड पर सत्य बताईए हम इन लक्षडों से कुछ सीखते हैं क्या दात तूटे तो हम दातों से कहते हैं दात हमसे कहता है कि भाईया बहुत चटपटा खाली अब साधा भोजन उच विचार करो और सुखी जीवन जीओं अबितरस खालो जीवन और हमें इतना यूपवियो किया है कि वह दात हमें संकेत spareusstय तो हम दातं से कहते तुम तूटते रहो हम लगवाते रहेंगे तुम अपना काम करो हम, अपना काम करेंगे बुराई इसमें भी नहीं है बुराई बालों का रंग बदलने से नहीं है बात ये है कि बालों का रंग बदल ये पर जीवन का भी तो रंग बदलना चाहिए न बालों का खूब रंग बदला पर अगर जीवन का रंग नहीं बदल पाए तो इसका फिर कोई अर्थ निकलने वाला नहीं है ठाकुर जी का खूब भजन किया जाए खूब उनको याद किया जरूरी नहीं कि ठाकुर जी को हमारा आर्थी करना ही पसंद आए क्या पता ठाकुर्जी को जूटा सच्चा कुछ भी गाना ही पसंद आजाए कुछ कोई भजन ही उन्गो नाना पसंद आजाए ठाकुर्जी मंत्र भी अगर आप बिना भाव के बोलो तो नहीं सुनते हैं और गाली भाव से दे दो तो वो भी ठाकुर्जी ले लेते हैं यह दोनों चीज का फरक है मंत्र भी खाली फॉर मेल्टी के लिए होगा ना तो ठाकुर्जी भी बेठे रहते हैं हो गया इसका तो रोज का काम है यहां तो लोग गाली देके भी ठाकुर्जी को पा लेते हैं एक भगत जी थे भगत भी नहीं थे ऐसे ही सज्जनते शद्दा रखते थे ठाकुर्जी के चड़नों में मंदिर गए एक बार जब मंदिर पहुंचे तो वहां पर एक पद चल रहा था जैसे अभी हमने पद गाया ना तो वहां पर मंदिर में एक पद चल रहा था बिहारी जी के चरण कमले में नयन हमारे अटिके सब लोग आई एक बार बिहारी जी के चरण कमले में नयन हमारे अटिके बिहारी जी के चरण कमले में नयन अच्छा लगा ना अच्छा उनको भी अच्छा लगा था कि इतना अच्छा लगा इतना अच्छा लगा मंदिर से आए घर में पूरे टाइम गुन गुनाते रहे पर हुआ क्या थोड़ी सी लाइन बोलने में वो गड़बड आ गए जैसे उस दिने कुद हरड़ हमने सुना ना खाईये खाईये शरम तो है नहीं तो वैसे ही कुछ गड़बड हो गई इनने सुना था भिहारी जी के चरण कमल में नयन हमारे और ये घर आई इन्होंने गाना शुरू किया भिहारी जी के नयन कमल में चरण हमारे अटके पूरा दिन गाये शाम का समय हो गया गाये जा रहे ठाकुर जी के पास आरती लेके पहुंचे तो ठाकुर जी प्रगट हो गये बोला आरती बाद में करना पहले तुमसे मिलना है उसने का ठाकुर जी इतने दिन से पूजा करी आज तक आप नहीं आयों बताओ आज़े के आज आ गए ठाकुर जी ने बोला भाईया दुनिया के नैनन में हमारे चरण अटके और हमारे नैनन में तुम्हारे चरड़ अटके और जब हमारे नैनन में अगर तुम्हारे चरड़ अटक गए तो जिसके चरड़ अटके उससे हम मिलेना ऐसा हो सकता है क्या कि सब को जो अटकाता है आज उनके नयान कमल में तुम्हारे चरर अटके हैं तो हमने भी सोचा ऐसे भगत से तो मिल लेना चाहिए कहने का तात पर यह क्या आप भाव से कुछ भी कहो सरकार स्विकार करते हैं भाव की तो गारी भी सरकार को पसंद है भाव का तुल्सी का पत्ता भी ठाकुर जी को पसंद है और बिना भाव का दुरियोधन का छपन भोग भी सरकार ठुकरा के चले जाते रखे रहू दुरियो भूखा हो और या तो बहुत प्रेम हो और मेरा तुमसे दोनों नहीं है ना तुम्हें भूखा हूं मुझे आशक्ता भी नहीं है और ना मेरा तुमसे कोई प्रेम है तो जहां पर ये दो चीज ना हो वहां का अन्न ग्रहड नहीं करना चेंगे ठाकुर जी चले गए विदुर यहाँ और भीदरानी मियां क्या कर विभार के धाकूर चीह कर रही है केला ले रखा है ठाकूर जी को पवाने के लिए दिए गया ठाकूर जीह ने देदिया फानिनी kost अन्हें कग हर आज मियां क्या कर रही है के छिलटे लान्टी एhou फाल फेक दिया और छिलका उठाकि ताकुरी ने दे लुपाओ जी और पुर्द जी वबड़ियाँ स्वाद से पापा कर कह रहे हैं मयां बड़ा स्वाध आ रहा है असा स्वाध तो कभी दही मक्खन में भीला जो तेरे छिलकों में आ रहा है जिसने भी भाव से ठाकुर जी को पवाया ठाकुर जी ने कभी उसके मन को ठुकराया नहीं है मेरे भैया ये मेरे रागव जी हैं दुनिया में कोई एक ही बनते हैं राम और कृष्ण और संसार में दूसरा कोई होने वाला नहीं है श्री दश्रत जी महराज ने उन श्वेत केशों को देख कर अपने जीवन में कुछ बदलाव लाने का निर्ण ने लिया बाल सफेद होते हैं ध्यान दीजिएगा बालों का दो रंग होता है बाकी तीसरा रंग तो हम करते हैं नारंगी पीला आज कल तो बड़े रंग चल रखते हैं बालन के भी पहले दो ही होते एक काले और या फिर वाके बाद सफेद अब तो लोग काले बालन को भी सफेद लाल पीला हरा गुलावी कुछ भी मोर पंख बना लेते बाल के दो रंग बच्पन में काले होते और बाद में सफेद बालों को कभी अपने प्राकृतिक रूप से कभी आपने नीला पीला हरा गुलावी होते देखा है पहले काले रहते हैं बाद में श्वेत हो जाते हैं मानो बुढ़ाबे में आकर वो बाल और एक बाद वो सारे बाल सबसे ज़्यादा जो पहले सफेद होते हैं वो कानों के पास के बाल सफेद होते हैं इतनी बड़ी खोपड़ी छोड़ देते हैं ये बाद में धीरे धीरे शुरुवात कहां से? यहां से क्यों यहां पे पहले सफेद होते हैं? क्योंकि ये एरिया कान के सबसे समीप होता है। श्वेत बाल आकर कानों में कहते हैं। भया अब हम आ गए हैं। हम बाल हैं। और हम तब से तुम्हारे साथ हैं। जब तुम बाल थे। अब तो हमने भी अपनी कालिमा छोड़ दी। और सफेद हो गए। अब तुम अपनी कालिमा कभ छोड़ोगे और श्वेत जीवन जीओगे। अब रंग भी रंगी दुनिया छोड़ो। अब श्वेत जीवन जीने का समय आ गया। श्वेत जीवन का स्तात पर ये बेदाग जीवन। जिसमें कोई दाग ना हो। जीवन बर जितने भूल करते हैं किसी का छीन कर अपना बनाना ये सब क्या हैं? ये सब दाग युक्त जीवन हैं। अब श्वेत जीवन जीओ, साधा जीवन जीओ, वो बाल हमें संकेत करते हैं आकर। लेकिन उसके बाद भी हम सभी लोग इन सभी चीजों को अंदेखा कर के जीवन जीते भजन जैसे तीन अवस्था मैंने प्रारंभ में कहा बाली अवस्था में किया गया जो आपका भजन होता है वो अमृत के समान होता है और अम्रित का पान करने वाला अमर हो जाता है होता है कि नहीं आप अगर बच्पन से भक्ति लाइन में जुड़े हैं तो आपका वो भजन अम्रित रूप में है दू जी ने प्रहलाद जी में बच्पन में भक्ति की आज संसार में अमर है तदोप्रांत आती है युवाआ अवस्था युवाआ अवस्था में किया गया भजन दूद और दही के समान होता है अगर आप युवाने में बढ़िया कस के दूद दही घी कालो तो बुढ़ापे के लिए शरीर मज़्बूत हो जाता है आपको रोब जल्दी पकड़ने वा पाच मिनट पे दस मिनट पे लगती है अगर आप यह करते हैं कि भईया बच्पन नहीं करूंगा वजन युवानी नहीं करूंगा मैं तो बुढ़ापे में करूंगा तो फिर इस बात को विशेश ध्यान दखिएगा कि जिस तरह पानी के बिना जीवन नहीं होता उसी प्रका बच्पन में शुरू हो जाए उसी की पच्पन तक चलती है पच्पन में शुरू होने वाली बच्पन से शुरू होगी तो पच्पन तक काम आएगी पर आप सोचो पच्पन में शुरू करें तो यह होने वाला नहीं है बुढ़ात वता राम राम नहीं बोलता है लाक पढ हालो कैसे बोलेंगे कि केते हैं कि जब आप छोटे होते हैं तो हमारी बाल्यवस्था में हमारी सारी उर्जा हमारी शरीर में जितनी एनर्जी होती है ना जब हम छोटे होते हैं तो वो एनर्जी वो उर्जा पैरों में रहती है बच्चों का आप कभी शांत नहीं देखेंगे इधर जाएंगे उधर भागेंगे खेलते रहेंगे क्योंकि बच्पन में सारी उर्जा बच्चों के पैर में होती है बड़े हुए युवा अवस्था में वो सारी उर्जा प्रमाद और जोश का रूप धारड कर लेती क्या कर लू क्या बना लू और जब तीसरी अवस्था आती है बुढ़ापा तो बुढ़ापे में सारी उर्जा हमारी जिहवा पर आकर बैठे जाती है हमारी वाड़ी में सारी उर्जा केंद्रित हो जाती है ये पता है क्यों होता है क्योंकि तन उस समय साथ छोड़ देता है केवल ये जुबान है जो साथ चलती रहती सब चलना बंद कर देते हैं पर ये जुबान चलना बंद हमारी व्रिद्धा वस्था में सारी उर्जा वाड़ी पर केंड़ित हो जाती है इसलिए देखिए जब बुढ़ापा आता है ना तो घर में कोई कहीं से आ रहा हो पलंग पे भी पड़े रहेंगे तो बीमार हालत में भी पूछेंग को आया है कव तक रहेगा ये जोलंका लेके जा रहे हो ये बोरी में अभी अभी क्या आया है अब आप विचार करो इन चीजों से आपका कोई मतलब नहीं है लेकिन फिर भी चूकि सारी उर्जा आपकी वाड़ी में केंड्रित होती है ना तो इसलिए उस समय बहुत जादा बोलने का स्वभाव बन जाता है हम अत्यधिक बोलने लगते हैं व्रद्धावस्था में मैंने आप से शायद दितिय दिवस में या प्रथम दिवस में कहा प्रयास किया जाए व्रद्धावस्था में मोन रहने की सब्सक्राइब मौन रहा जाए लोग कहते ना कि अरे बुढ़ापे में तो हम अगर हमारे साथ हमें दिक्कत हुई अगर हमें कोई नहीं पूछा तो हम तो जहर खा लेंगे हम तो आत्माहत्या कर लेंगे आज तक कभी 90 साल के किसी पुरुश या इस्त्री को आपने आत्माहत्या करते सुना ह कभी आपने सुना 80 साल के बुजूर्ग ने घर से परिशान होकर पंखे से लटक कर जान दे दी व्रद्धावस्था में जीने की इक्षा बढ़ती है इक्षा समाप्त नहीं होती है व्रद्धावस्था में अगर कोई वेक्ती एकदम आखरी सांस ले रहा हो जाकर गर्द्धावस्था एक ऐसा समय होता है कि व्रट्टी को लाचार बना देता है हम केते हैं न कि हम धर छोड़ देंगे हम द्वार छोड़ देंगे अरे आप क्या छोड़ेंगे आपका शरीर ही एक दिन आपको छोड़ देगा आप पैरों से कहोगे चलो पैर कहेंगे मैं च सबसे पहले तो अपने तन ही अपना साथ छोड़ देते हैं फिर गैर साथ छोड़ें तो इसमें इतना दुखी होने वाली बात नहीं है एक सादक हुए नद्धा सिंग जी उन्होंने अपने भजन के माद्यम से कुछ ऐसा ही एक संकेत किया फुर्सत के वक्त में ना सुमिरन किया हरी का जब आपके पास समय है कोई कहें बहिया कटा सुनने चलोगे ना बहिया बड़ा काम है अभी नहीं जाओंगा अभी समय नहीं है हुआ फुर्सत होती है तो कहते हैं अभी फुर्सत नहीं है फिर एक समय आता है फुर्सत के वक्त में ना अरे सुमिरन किया हरी का उस वक्त वक्त मांगा अकरी समय में ठाको शीचेकर पांच मिनट दें तो लगवाल का करने भजन करेंगे अरे वाले इंसान पचास साल में तो तो पांच मिनट में का कर तो उस वक्त वक्त मांगा अरे जब वक्त तंग आया जीवन खतम हुआ तो जीने का धंग आया जीवन खतम हुआ तो जीने का धंग आया जीवन खतम हुआ तो जीने का धंग आया अरे जब शम्मा बुझ गई तो जब शम्मा बुझ गई तो जब शम्मा बुझ गई तो जीने का धंग आया जीवन जटम उआओ गाड़ी निकली गई तो गर से चला मुसापे गाड़ी निकल गई तो गर से चला मुसापे आट वजए भाई से आप घर पे सामान पैक करके अपने घर से निकले गाड़ी मिलेगी क्या अरे गाड़ी निकल गई तो पड़ी निकर गई तो गर से चला मुसाब मायू से हाथ मलता वापस में रंग आया जीवन खतम हुआ को मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा बहुत सुंदर सी गाड़ी हो इंजन खराब हो गाड़ी चलेगी क्या अच्छा गाड़ी का इंजन एकतम नया हो पूरी गाड़ी खराब हो अब गाड़ी चलेगी क्या चलेगी दोनों सही होंगे तब ही गाड़ी चलने वाली उसी प्रकार जब तक ये तन रूपी सारे पार्ट ठीक होते हैं तब तक मन का इंजन भिगड़ा रहता है आप केते हो कता में चलो वो केता है चाय पीने चलो और जब आपका मन का इंजन ठीक होता है तब तक सारे पार्ट खराब हो चुके होते हैं होर्न भी खराब, इस्टेरिंग भी नहीं चल रही है, मन ठीक तो तन खराब, तन ठीक तो मन खराब, नता जिंग जी कहते हैं अजी मन की मशीनरी ने, तब ठीक चलना सीखा अरे, जब बुढ़े तन के हर एक, अरे, पूर्जे में जंग आया जब बुढ़े तन के हर, पूर्जे में जंग आया, जीवन का तम हुआ तो अरे, जुआ आया, पूर्जे में जंग जुआता प्राब्स आए, जीवन का तन का बड़ाब, जीक तो तो पान तो कि वह था रिया यह था तर्वान करने गवादी थे विद्धिया रिए भादी भी तर्वादी विए भी तर्वाद्वादी युआ है आयो निनत्था सिंग तब हतियार फेंक डाले जब यमराज फौज लेकर अरे करने को जंग आया जीवन खतम हुआ तो जीने का धंग आया जीवन खतम हुआ तो जीने का धंग आया जब शम्मा बुज गई तो जब शम्मा बुज गई तो मेरे फिल्मे रंग आया जब सम्मा बुची गई तो मेरे फिल में रंग आया जीवन खतम हुआ तो जीवन खतम हुआ तो साधक केते हैं गाड़ी निकल गई तो घर से चला मुशाफिर और जब इतनी लेट से निकलोगे तो गाड़ी मिलने वाली तो है नहीं तो क्या होगा मायूज हाथ मलता वापस बेरंग आया पुरसत के वक्त में ना सुमिरन किया हरी का उस वक्त वक्त मांगा जब वक्त तंग आया मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा जब बूढे तन के हर एक पुरजे में जंग सब जब जंग खा जाते हैं तब सोचते हैं कि भईया अरे जंग लगने के बाद तो नट और बोल्ट भी आपस में चिपक जाते हैं तो हम कहां संसार से छूटेंगे मन भी जूटने वाले थोड़ी ना है दश्रत जी के हदे में अब एक विचार आ रहा है वृद्धा वस्था आ गई अब ये राज्य भार किसको सौपूं मन ने कहा मेरे राम से योगी और कौन है राम को दूंगा पंचो के पास जब यह मत रखा जो पांच ही मतला गई नीका करहूं हरश ही यह राम ही ठीका अगर आप सभी को मेरी बात उचित लगे तो मैंने विचार किया है ना कि मैं अब ये राजगदी से अब मैं निवत्ति लूँ और राम को इस गद्धी पर बिठाओं सबके तो मन में पहले से ये बात थी सभी रोज विधाता से प्रार्थना करें कि अब यही एक एक शापून हो जाए विधाता राम राजा बन जाए सभी ने दश्रत जी के खूब जेजेकार करी अब दश्रत जी महराज तक काल पहुँचे गुरुदेव भगवानी के पास सुख का समय था ये और अब भी गए हैं और जब दुख का समय था तब भी दश्रत जी ने गुरुदेव के ही चरड का आस्रा लिया जब पुत्र नहीं था वो उनके लिए दुख और ग्लानी का विश्य था गुर्देव के शरड में गए आज एक सुख का पल आया तो पुना गुर्देव के पास गए अब आप बताओ आपका क्या निड़ने कहता है महराज मैंने यह यह विचार किया है हमारी चूक यही होती है सुख के पल में भगवान के द्वार पर नहीं जाते सुख के पल में इंसान के द्वार पर और दुख के पल में भगवान के द्वार पर दश्रत जी ने जाकर गुरुदेव से कहा गुरुदेव मेरे हृदे में ऐसा ऐसा एक विचार आया है आग्या करें आपका क्या आदेश है अब गुरुदेव भगवान तो त्रिकाले दर्शी हैं सब कुछ जानते हैं कि दश्रत जी जिस राजय विशेक के पल की बात कर रहे हैं ये दिन तो 14 वर्ष बाद आना है लेकिन फिर भी गुरुदेव ने आज दश्रत जी से एक बात कही क्या कहा माराज जल्दी करिए देर ना करिए बेगी और बिलंब ना करिए दोनों का अर्थ एक ही है जल्दी करो इसका मतलब भी तो यही की देर नहीं होना चाहिए पुना कहा शीक्रता करिए विलंब ना करिए अच्छा एक लाइन में दो बार ये बात बोलने की गुरुदेव को क्या उशक्ता थी बेगी बोल देते तो भी अर्थ वही था विलंब ना करिए बोल देते तो भी वही अर्थ था और एक वाक्य में गुरुदेव ने दो बार वही शब्द प्रयोग किया क्यों किया क्योंकि गुरुदेव भगवान आगे का द्रिश्य देख रहें गुर्दे वी ये विचार कर रहे हैं कि हो सकता है ये जो राजय विशेक के बाद वन्वास का अक्रम है ये कल के दिवस का कारिय है अगर आज के आज राम राजा बन जाए तो हो सकता है विधाता की लेखनी में कुछ परिवर्तन हो जाए अगर कल के विशे पर टाले ही ना आज राम को राजा बना दे तो हो सकता है कि कुछ परिवर्तन हो जाए इसलिए दो बार कहा राजन जल्दी करो शीग्रता मत करो जितनी शीग्रता से विवस्था बना सकते हैं बनाईए पर महराज ने क्या विचार किया सबसे जल्दी का समय महराज को कल का लगा है कल से नजदी क्या है हमारे आपके लिए भी आप बताईए अगर कोई काम आपको करना है जो आज आप अभी नहीं करना चाहते उसको कब करेंगे सबसे जल्दी जो करना चाहेंगे कल ही तो से पहले यह राम कथा याद कर लेजिएगा दश्रत जी ने भी कल को सबसे करीब समझा और वो कल 14 साल के बाद आया है दश्रत जी के जीवन में इसके पहले यह आख लिपाया कल का कोई भरोसा नहीं हम केते कल करेंगे अरे कल देखा किसने है यहां इंसान की अगले पल का भरो साने यह जो स्वास निकल गई है यह वापस भीतर जाएगी इस बात की भी कोई गैरेंटी जोड़ दो वारेंटी नहीं ले सकता है गैरेंटी तो दूर की बात है जो भीतर गई वो वाहर आये की ना आये जो बाहर गई वो भीतर आये की ना आये इतने तक का भरोसा नहीं है विधाता की ऐएसी ऐसी लीला कोई चार मंजिल से गिर के भी बच जाता है कोई तखत से गिर के मर जाता है तो कब क्या होगा ये ना आप जानते हैं ना मैं जानती हूं इसलिए बार-बार ये सत्संग ये कथा कहती है भैया जब पल का ठीकाना नहीं है तो कर्म तो अच्छे करते चले कर्मों में कुछ बिगडाहतनी होनी चाहिए कर्मों में गडबड़ी ना हो पाएं केते हैं वेक्ति कि एक बार मरने के बाद इंसान दुनिया से चला जाता है इन्सान जा सकता है पर कमाया हुआ नाम कभी भी संसार से नहीं जाता कभी भी नहीं जाता है विक्ति जी की गाथा कौन नहीं गाता है क्या मीरा महियां हमारे बीच बेठी हैं क्या नर्शी भगत जी है और आज उन्हों ने ऐसा भजन करके सतकर्म प्राप्त किया कि संसार उनको याद करता है जीवन में आपके कर्म ऐसे हैं और एक बात कर्म सही है या गलत है ध्यान से सुनिएगा आपका कर्म पाप का है कि पुन्य का है ये कौन सी बात तै करेगी पहले ये भी समझ लीजे अगर पुन्य कर्म करने के पीछे भी आपका उद्येश्य गलत है तो आपका वो धर्म का काम भी धर्म नहीं है अगर आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं मुझे फलाज बदला लेना समझ में आ गे इत्ती सी बाद आपका काम आपने क्या आप दान कर रहे हैं पर दान करने का उदिश किसी को नीचा दिखाना है तो ये धर्म भी आपका धर्म कहा नहीं जाएगा और अगर किसी परोपकार के लिए किसी की रक्षा के लिए आपको एक जूट भी बोलना पड़ गया तो वो जूट की गिंती भी धर्म में की जाएगी कुल मिला के मूल बात ये कि कर्म करने के पीछे का उद्येश सुनिशित करता है कि आप पाप कर रहे हैं कि पुन्य कर रहे है कि वल आपका उद्येशित आप किस धार्णा से वो काम कर रहे है राजा दक्ष ने क्या अधर्म का काम किया था यग्य कर रहे थे इतना अच्छा यग्य की सारे देवता पधारे थे पर यग्य करने के पीछे का उद्येश्य क्या था मुझे अपने जमाता शंकर से बदला लेना है काम सही है इरादा गलत है सीधे शब्दों में समझे काम सही हो इरादा गलत हो तो आपका वो काम भी सही काम में गिना नहीं जाएगा कद आप ही नहीं श्री दश्रत जी महराज सबसे करीब समझ रहे हैं कल ही तो है कल राम को राजा बनाओगा तयारियां होने लगी सारी तयारी जल्दी जल्दी हो रही है और इधर गुर्देव से कहा महराज ने गुर्देव कल राम राजा बनेगा तो ऐसा करिए आज की बेला में आप जाकर राम को उपदेश करिए कि उसे कौन-कौन से वृत का पालन करना है सायंकाल गुरुदेव पहुचे राम जी के भवन में रागो जी बड़े प्रसन्न होए सेवक सदन स्वामी आगमनू गुरुदेव आप पधारे आज्या करके मुझे बुलवा लिया होता मैं स्वयम आजाता आप क्यूं कष्ट करके आए रागो जी के समक्ष जाकर गुरुदेव ने एक बहुत अच्छी बात कहूं जो भी थी कुशन मंगल भवन मंगल हारी मंगल भवन मंगल हारी रवहू सुमत अशरत अजीर बिहारी गुरुदेव भगवान ने रागो जी से कहा राम जी सैयम पूर्वक आज की रात्री आप व्यतीत करिये अगर विधाता ने सब कुछ ठीक कर दिया तो अगर सब कुशल से हो गो गया तो जैसे आप किसी व्यक्ति के बारे में खूब प्रशन सा करो बड़े अच्छे इंसान हैं पहुत बड़ी आदान पुन्य करते हैं बहुत बड़े भगज़ी हैं लेकिन से आपने जितनी तारीफ करी नादके लेकिन इस वह सारी तारीफ पर पाणी पढ़ जाएगा कुप प्रशंसा करिए अच्छे आदमी हैं अच्छा विचार करते हैं हमें बहुत मानते हैं लेकिन मतलब लेकिन के वाद कोई ना कोई शंका प्रदबात तो यह जितनी आपने अच्छी चीजे कहीं उस लेकिन के बाद यह सब कुछ खतम हो गया गुर्देव ने कहा रागो सारा संयम नियम पालन करिए यदी अब यदी शब्द का मतलब यहीं पर गुर्देव ने संकेत कर दिया की कल के विशय में मुझे कुछ शंका कल सब कुछ कुशल से होगा या नहीं होगा इसमें अभी मैं थोड़ा सा असमंजस में हूँ जो विधी कुशल अगर विधाता ने सब कुशलता से निभा दिया तो ये नहीं कहा गुर्देवने कि कल हो ही जाएगा अगर हो गया